देखिए साहब, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे यूपी बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए Hindi में most important इंफॉर्मेशन के बारे में, जो कि है आपका कि Hindi में आपका सूक्ति पूछा जाता है। ठीक है, तो जो भी सूक्ति पूछा जाएगा तो उस सूक्ति का संदर्भ, प्रसंग और व्याख्या किस टेक्निक से लिखेंगे कि जो हमारा जितना भी नंबर इस सूक्ति के माध्यम से हमको मिलने वाला है पूरा का पूरा नंबर हमको बहुत ही आसानी तरीके से मिले और हम बहुत ही कम समय में सभी चैप्टर्स के इम्पोर्टेंट सूक्तियों को बहुत ही आसान तरीके से लिखने के तरीके को समझ पाएँ। तो आज की इस वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन आपको स्टेप बाय स्टेप देने वाले हैं। इससे पहले हम इस वीडियो को शुरू करें, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Pandey ji Technical, मैं हूं आपका दोस्त रोशन पांडे। आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे दोस्त एक इम्पोर्टेंट सूक्ति हमने लिया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि 2012, 2009, 2007, 2005, 2002 इतने साल ये आपके एग्जामिनेशन में पूछा गया है। ठीक है, ये सूक्ति जो है वो राष्ट्र के स्वरूप नामक पाठ से लिया गया है। ठीक है, और इसके लेखक जो हैं वो डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल हैं। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, सबसे बड़ा क्वेश्चन जो कि हर स्टूडेंट का होता है कि ये जो भी सूक्ति दी गई है उसे हम पहचानेंगे कैसे कि ये राष्ट्र के स्वरूप नामक पाठ से ही लिया गया है, ठीक है, या फिर किसी भी पाठ से ही लिया गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको सूक्ति को पढ़ना है। जब आप पढ़ेंगे तो आप खुद पता कर पाएंगे कि ये किस जो है वो चैप्टर की सूक्ति है। तो यहाँ पे लिखा गया है कि भूमि माता है, मैं उसका पुत्र हूँ, जन के हृदय में इस सूत्र का अनुभव ही राष्ट्रीयता की कुंजी है। और यहाँ पर अथवा करके पूछा गया है कि भूमि माता है और मैं उसका पुत्र हूँ। तो कहीं ना कहीं अगर आपने इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ा होगा तो आपको पता चल जाएगा कि ये राष्ट्रीयता की कुंजी, ये यहीं से देख के आपको लग जाएगा कि ये राष्ट्र के स्वरूप नामक पाठ से लिया गया है। या फिर भूमि माता है और मैं उसका पुत्र हूँ, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो लाइन है इस पूरे चैप्टर का, तो आप बहुत ही आसानी से फाइंड आउट कर पाएंगे। तो यही ट्रिक है कि किसी भी चैप्टर्स को आपको छोड़ना नहीं है, एक बार उसे ज़रूर पढ़ जाइए। ऊपर ऊपर ही पढ़ेंगे तो उसकी सूक्ति, उसका गद्यांश आएगा तो आप स्पष्ट रूप से ये जान पाएंगे कि इस चैप्टर से ये लिया गया है। और उस चैप्टर के जो भी लेखक हैं, उस, उस पाठ के जो भी लेखक हैं, उन्हें याद करना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, क्योंकि संदर्भ और प्रसंग आप लिख देते हैं तो दो नंबर तो आपको ऐसे ही मिल जाएगा बिना व्याख्या के ही, और स्टेप मार्किंग होती है जैसा कि आप सभी जानते हैं। सो इस चीज़ का ध्यान ज़रूर रखिएगा। ठीक है, तो ये आपका एक सूक्ति लिया गया है जो कि यहाँ पे स्पष्ट रूप से आप देख पा रहे होंगे। सबसे पहला क्वेश्चन ये क्रिएट होता है कि सूक्ति का संदर्भ हम कैसे लिखेंगे।
जैसे आप गद्यांश का संदर्भ लिखते हैं सेम आपको उसी तरीके से सूक्ति का संदर्भ लिखना है, ठीक है। लेकिन शुरुआत में आप लिखते हैं गद्यांश में कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक, लेकिन वहाँ पे गद्यांश हटाकर सूक्ति में आपको लिखना है कि प्रस्तुत सूक्ति हमारी पाठ्यपुस्तक। बस इतना ही चेंज करना है, बाकी सेम प्रोसेस चलेगा, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, प्रस्तुत सूक्ति हमारी पाठ्यपुस्तक गद गरिमा में संकलित तथा जो भी लेखक हैं, यानी कि इस चैप्टर के लेखक हैं डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल, ठीक है, तथा डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल द्वारा लिखित जो भी चैप्टर है, इस चैप्टर का नाम है राष्ट्र का स्वरूप। और अगर दूसरे सूक्ति आती है दूसरे चैप्टर की तो आप दूसरे चैप्टर का नाम यहाँ पे लिखेंगे। तो डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल द्वारा लिखित राष्ट्र के स्वरूप नामक निबंध से उद्धृत है। तो ये आप लिख सकते हैं। जब दूसरे चैप्टर की कोई भी सूक्ति आएगी तो आपको यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे ये तीन चीज़ें आपको चेंज करनी होगी, ठीक है। यहाँ पे आप गद्यांश की जगह पे सूक्ति लिखेंगे, अगर सूक्ति रहेगी तो यहाँ पे उस चैप्टर का लेखक का नाम लिखेंगे और उस चैप्टर का नाम लिखेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, बाकी संदर्भ आप बहुत ही सटीक तरीके से लिख पाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद, ठीक है। प्रसंग के बारे में बात करते हैं। प्रसंग हम कैसे लिखेंगे, तो ये जो भी सूक्ति दी गई है इसका मेन पॉइंट क्या है, मुख्य बिंदु क्या है, वही प्रसंग होता है। या फिर उस सूक्ति के माध्यम से कवि क्या स्पष्ट करना चाहता है, ये प्रसंग होता है, ठीक है। तो प्रसंग आप हेडिंग डालेंगे और उसके अंतर्गत लिखेंगे कि प्रस्तुत सूक्ति के द्वारा लेखक ने जन्मभूमि के प्रति मनुष्य के स्वाभाविक मातृ प्रेम को स्पष्ट किया है, ठीक है। तो ये जो है वो इस पूरे सूक्ति के द्वारा स्पष्ट रूप से आप जो है वो पहचान पाएंगे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सीधे और स्पष्ट रूप से लिखा है कि भूमि माता है और मैं उसका पुत्र हूँ। यानी कि इस पूरे जो है वो सूक्ति के माध्यम से हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि लेखक ने जन्मभूमि के प्रति मनुष्य के स्वाभाविक मातृ प्रेम को स्पष्ट किया है, ठीक है। तो ये हमारा प्रसंग हो जाएगा। व्याख्या के बारे में बात करें तो व्याख्या आप, आपको अपने मन से लिखनी है, ठीक है। आप जब किताब को अच्छे से पढ़ेंगे, दो तीन सूक्तियों के व्याख्या को अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से हम सेंटेंस को क्रिएट करते हैं और अच्छे अच्छे सेंटेंस हम कैसे बना सकते हैं, ठीक है। अगर आप अपने मन से व्याख्या को लिखते हैं तो उस सिचुएशन में आपको ज़्यादा नंबर मिलता है, ठीक है। तो इस बात का आप ध्यान रखें, रटी रटाई चीज़ें, किताबी चीज़ें आपको अपने एग्जामिनेशन में नहीं लिखनी है। आप खुद से लिखेंगे तो एग्जामिनर के ऊपर ज़बरदस्त प्रभाव पड़ेगा और आपको सारी चीज़ें लिखनी भी आ जाएंगी और आपका कम्युनिकेशन स्किल भी जो है वो डेवलप होगा। सो ये प्रयास कीजिए कि आप खुद से अपनी चीज़ों को स्पष्ट करने की कोशिश कीजिए, ठीक है।
मैंने भी किया था और मैं भी आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप जो है वो अभी से ही सेंटेंस बनाइए। आप एक सूक्ति लीजिए, उसका प्रसंग, संदर्भ और व्याख्या खुद से लिखिए। कोई बात नहीं पहली बार में गलती होगी, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप अगर इसको जो है वो बार बार रिवाइज़ करेंगे तो एक समय ऐसा आएगा कि ये जो आप व्याख्या देख रहे हैं इससे कई गुना ज़्यादा बेहतर आपकी व्याख्या का जो है वो वाक्य होगा। ठीक है, तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे उस सूक्ति के व्याख्या में लिखा गया है कि लेखक का मानना है, ये एक सैंपल है जो कि आपको दर्शाया गया है कि आपको इसी तरीके से लिखना है। ठीक है, तो उस सूक्ति को, उस, उस सूक्ति की व्याख्या किस तरीके से किया है ये मैं आपको यहाँ पे स्पष्ट रूप से सुना देता हूँ। राष्ट्र के स्वरूप को निर्मित करने में पृथ्वी यानी कि भूमि और जन दोनों का महत्व है। ये हम सभी जानते हैं कि हमारे जीवन में पृथ्वी और मनुष्य ये दोनों मिलकर राष्ट्र के एक स्वरूप का निर्माण करते हैं। क्योंकि अगर पृथ्वी रहेगी, मनुष्य नहीं रहेगा, तो कहीं ना कहीं एक राष्ट्र का निर्माण करना बहुत ज़्यादा असंभव हो जाएगा। ठीक है, तो राष्ट्र में जन यानी कि देशवासियों के हृदय में इस भावना का विद्यमान होना कि यह भूमि मेरी माता है और मैं उसका पुत्र हूँ, इसे जो है एक बार हेडलाइंस के रूप में आप नीचे जो है अंडरलाइन कर दीजिएगा, जिससे उस एग्जामिनर के ऊपर और भी अच्छा प्रभाव पड़े। ठीक है, व्यक्ति की भावनाओं की गहनता को दर्शाता है। अपनी जन्मभूमि के प्रति ऐसी संवेदनशीलता ही व्यक्ति के मन में राष्ट्रीयता की भावना उत्पन्न करती है। व्यक्ति अपनी भूमि को एक ऐसी माँ के रूप में देखता है जो उसका लालन पालन करती है, भरण पोषण करती है और व्यक्ति के अस्तित्व को बनाए रखने में भूमि का जो योगदान है उस योगदान के प्रति कृतज्ञता का भाव ही उसमें अपनी मातृभूमि के प्रति प्रेम उत्पन्न करता है और यहीं से राष्ट्रीयता की भावना जन्म लेती है। तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा गया है। आप जब लिखेंगे तो शायद आप इससे थोड़ा अच्छा न लिख पाएँ, लेकिन आपने जो भी लिखा है उस पर आपको इस वाले व्याख्या से ज़्यादा नंबर मिलेगा, क्योंकि जब एग्जामिनर कॉपी जांचते हैं तो कॉपी जांचते समय वो स्पष्ट रूप से समझ लेंगे कि ये किताबी भाषा है या स्टूडेंट खुद अपनी मेहनत से लिखा है। जब आप अपनी मेहनत से लिखेंगे तो इस केस में आपको ज़्यादा नंबर मिलेगा, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है। ठीक है, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें बताइए ज़रूर नीचे कमेंट में, और ऐसी ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल Pandey ji Technical और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़रूर भेजिएगा। ये हमारे हम्बल रिक्वेस्ट है आप सभी से कि इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। अब आपके जितने भी दोस्त हैं, आपके जितने भी फ्रेंड सर्कल हैं, इन सभी फ्रेंड सर्कल में आप इस वीडियो को ज़रूर पहुंचा दीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।